हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ सर्दियों के खास मेथी के पराठों की रेसिपी शेयर करेंगे और इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। इन्हें आप गर्मा गर्म खाएँ या ठंडा होने के बाद खाएँ। ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता और बहुत सारी परतों के साथ बनते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम मेथी ली है, जिसकी डंडियों को हमने अलग कर दिया है और सिर्फ पत्तियों का ही यूज़ किया है। तो सबसे पहले इसे हम अच्छे से दो से तीन बार धुलकर बारीक काट लेंगे। और यहाँ पर हमने एक कप गेहूँ का आटा लिया है। इसमें हम एक चम्मच बेसन डालेंगे और इसी में हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथों से रगड़ कर डाल देंगे, बहुत बढ़िया इससे पराठों में टेस्ट आएगा। और चौथाई चम्मच इसमें हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है और यहाँ पर हमने दो हरी मिर्च और आधा इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट करके डाल दिया है। एक चम्मच इसमें हम तेल डालेंगे, इससे पराठे बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे। और कटी हुई मेथी को डाल देते हैं, साथ में कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे। कलर के लिए चौथाई चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे और अब इसमें नमक डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच हमने नमक डाल दिया है। नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा और सभी चीज़ों को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, मेथी और मसाले आटे में अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सख्त डो तैयार करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका एक हम सख्त डो तैयार कर लेते हैं। तो मेथी में भी बहुत सारा मॉइस्चर होता है, तो इसके लिए इसका डो हम थोड़ा सा सख्त ही लगा रहे हैं। तो ये देखिए, डो बनकर हमारा तैयार हो गया और इसे हमने थोड़ा सा सख्त ही रखा है। तो इसे दो मिनट के लिए हम रेस्ट पर रख देंगे। दो मिनट से ज़्यादा इसको रेस्ट पर नहीं रखेंगे, नहीं तो मेथी और नमक पानी छोड़ देंगे और ये डो सॉफ्ट हो जाएगा। तो दो मिनट हो गए। अब इस पर एक चम्मच तेल हम और डालेंगे और एक बार इसे और अच्छे से मसल कर हम चिकना कर लेंगे और इसके बाद हम इसके पराठे बनाएंगे। तो मीडियम साइज़ की इसकी हम लोइयाँ तोड़ लेते हैं। तो ये देखिए, इतने आटे में तीन लोइयाँ बनकर हमारी तैयार हो गई। तो हथेलियों से उसे चिकना करते हुए इसकी एक हम लोई तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, लोई तैयार हो गई। तो चलिए अब पराठा बनाना शुरू करते हैं। तो लोई पर थोड़ा सा सूखा आटा हमने लगा लिया है और इसको अब हम गोल बेल लेंगे।
इस तरह से अगर आप methi ke paraathe बनाएंगे तो यकीन मानिए आपके methi ke paraathe कभी भी कड़वे नहीं बनेंगे। तो ये देखिए हमने गोल पराठा बेलकर तैयार कर लिया। आप चाहें तो इस तरह से भी पराठा बनाकर तैयार कर सकते हैं, पर आज हम इसका चौकोर पराठा बनाएंगे। तो एक चम्मच तेल हम पूरे पराठे पर अच्छे से लगा लेते हैं। अब ये देखिए साइड से इसे फोल्ड कर देंगे और ऊपर से थोड़ा सा तेल हम और लगा देते हैं। ये देखिए इस तरह से एक बार इसको हम और फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारी चौकोर लोई बनकर तैयार हो गई। अब इस पर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको अब हम बेल लेंगे। तो इस तरह से जब हम पराठे को बनाएंगे तो पराठे में बहुत सारी लेयर्स आएंगी। तो जैसे नॉर्मल पराठे बनाते हैं वैसे ही इस पराठे को हम बेल लेते हैं। तो ये देखिए हमारा चौकोर पराठा बनकर तैयार हो गया। तो इसको अब हम एक प्लेट पर निकाल लेते हैं और एक और दूसरी तरह का पराठा हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो यहाँ पर लोई पे थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और इसको हम बेल लेंगे। ये देखिए गोल पराठा हमने बेल कर तैयार कर लिया। अब इस पर एक चम्मच तेल डालेंगे और पूरे पराठे पर अच्छे से तेल को लगा लेते हैं और इसको एक बार हम फोल्ड कर देते हैं। और वापस से इस पर तेल लगाएंगे और पूरे पराठे पर अच्छे से तेल को हम फैला लेते हैं और एक बार वापस से इसे फिर से हम फोल्ड कर देते हैं। तो ये देखिए हमारी तिकोन लोई बनकर तैयार हो गई। तो अब इस पर हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और जैसे पराठे बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही इसको अब हम बेल लेते हैं। तो बेलते समय ध्यान रखिएगा कि हमें इसे तिकोन ही बेलना है। ये देखिए तो ये तिकोन पराठा बनकर भी हमारा तैयार हो गया। तो आज हमने आपके साथ तीन तरह के पराठे शेयर किए हैं, तिकोन, गोल और चौकोर। तो चलिए अब इन्हें हम सेंक लेते हैं। तो तवा हमारा गर्म हो चुका है तो इस पर हम पराठे को डाल देंगे। जब एक साइड से हल्का सा ये सिक जाएगा तो इसको पलट देंगे और अब इस पर हम तेल लगाएंगे। आप ये पराठे घी, मक्खन, तेल किसी में भी सेंक सकते हैं। और वापस से इसे पलटकर दूसरी साइड से भी हम तेल लगा देते हैं। तेल भी आप कम ज़्यादा जैसा चाहें वैसा इस पर लगा सकते हैं। तो बस दोनों साइड से उलट पलट करते हुए मीडियम फ्लेम पर इन पराठों को हम अच्छे से सेंक लेंगे और इनके किनारों को आप दबाते जाइएगा जिससे ये पराठे कहीं से भी कच्चे ना रहें। तो ये देखिए कितना बढ़िया पराठे पे कलर आया है और ये बहुत अच्छे से सिक चुके हैं। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा पराठा लग रहा है। तो इसको हम निकाल लेते हैं और बाकी के पराठों को भी बिल्कुल इसी तरह से हम सेंक लेते हैं। तो ये देखिए चौकोर पराठा सेंक रहे हैं। पराठे सेंकते समय एक ही बात का आप ध्यान रखिएगा कि मीडियम फ्लेम पर इन्हें आप सेंकिएगा, इससे पराठे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो ये देखिए दूसरा पराठा भी बनकर हमारा तैयार हो गया और ये देखिए कितना बढ़िया ये पराठा फूल भी गया है। तो इसी तरह से सारे पराठे बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए सारे पराठे बनकर हमारे तैयार हो गए और आज इसे हमने दही के साथ सर्व किया है। तो सुबह का गर्मा गर्म मज़ेदार सा हमारा ब्रेकफास्ट बनकर तैयार हो गया। और ये देखिए कितनी सारी लेयर्स इस पराठे पर आई है। ये पराठे ठंडे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। उम्मीद है आपको आज के हमारे ये मेथी के पराठों की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.